विकास खंड साथा के अंतर्गत ग्राम पंचायत परसाशुक्ल में कोरोना के तांडव का हुआ शिकार व्यक्ति की मौत। बीते शाम साथा ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम पंचायत परसाशुक्ल में ललित प्रसाद, जिनकी उम्र लगभग 55 वर्ष है, चार दिन पूर्व तबीयत खराब होने पर अपने नजदीकी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र साथा लोहरसन में जांच के दौरान व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, जिस कारण उन्हें होम क्वारंटीन कर दिया गया। इस बीच कल सुबह से व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होने लगी, मगर कोरोना के कारण कोई भी व्यक्ति पास जाने से डर रहे थे। कारण शाम के समय जाते जाते व्यक्ति की मौत हो गई। हम आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग की टीम बीच में एक बार भी व्यक्ति के घर न गई और न ही गांव में सैनिटाइजेशन कराया गया, जिससे गांव के लोगों में काफ़ी डर हुआ है। परिणाम यह है कि गांव का कोई भी व्यक्ति ललित प्रसाद की मौत पर उनके घर नहीं गया। उनके तीन बेटे ही उन्हें जेसीबी द्वारा लाद कर गांव के बाहर सिवान में दफनाने के लिए गए। उनके तीन पुत्र बुद्धिराम, सुद्धिराम, प्रेमचंद ने कहा कि गांव में लोग कोरोना पॉजिटिव जानने के कारण डर भय बस नहीं आ रहे हैं। India Samachar के लिए तहसील मेंहदावल से धर्मेन्द्र कुमार मिश्र की ये रिपोर्ट।